दोस्तों, irfan khan भारतीय फिल्म अभिनेता थे और वो बॉलीवुड में अपने दमदार अभिनय के लिए जाने जाते थे और वो हॉलीवुड में भी किए गए कामों की वजह से जाने जाते हैं। उन्हें 3 बार फिल्मफेयर पुरस्कार और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के तौर पर फिल्म पान सिंह तोमर के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिल चुका है। उन्हें पद्मश्री सम्मान से भी नवाजा जा चुका था। दर्शक ऐसा मानते हैं कि वे अपनी आंखों से पूरा अभिनय कर देते हैं और यही उनकी विशेषता भी है। वे लीक से हटकर फिल्मों में काम करने के लिए मशहूर थे। दोस्तों, irfan khan का जन्म एक मुस्लिम परिवार में जयपुर में हुआ था और इनका जन्म 7 जनवरी 1967 को हुआ था। दोस्तों, पढ़ाई की बात करें तो इरफान जब एमए की पढ़ाई कर रहे थे तभी उन्हें नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप प्राप्त हुई थी। इरफान की शादी सुतापा सिकंदर से हुई थी, जिन्हें उन्हें 2 बच्चे बाबिल और अयान हैं। करियर की बात करें तो इनके करियर की शुरुआत टेलीविज़न सीरियल से हुई थी। अपने शुरुआती दिनों में वे चाणक्य, भारत एक खोज, चंद्रकांता जैसे धारावाहिकों में दिखाई दिए। उन्हें फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म सलाम बॉम्बे से एक छोटे से रोल के साथ हुई थी। उसके बाद उन्होंने कई फिल्में में छोटे बड़े रोल किए, लेकिन असली पहचान उन्हें Maqbool, Rogue, Life in a Metro, Slumdog Millionaire, Paan Singh Tomar, the lunch box, Hindi medium जैसी फिल्मों से मिली थी। दोस्तों, irfan khan की एक जो रिसेंटली सबसे प-, जो एक रिलीज फिल्म थी वो हालिया, उसको अवार्ड भी मिले और वो काफ़ी अच्छी फिल्म थी। जो फिल्म का नाम था अंग्रेजी मीडियम, और कैंसर के इलाज के दौरान ही इरफान ने इस फिल्म की शूटिंग भी की थी। तो दोस्तों, irfan khan की मृत्यु 29 अप्रैल 2020 को कोकिलाबेन अस्पताल में हुई और मुंबई में कैंसर के इलाज के दौरान इनका निधन हो गया था। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।